नमस्कार मैं हूँ रच्रा सिंग रुख करेंगे उतर प्रदेश की खबरों की ओर खबर यूपी के आगरा से है जहां आगरा लखनवू एक्सप्रेस वे पर बड़ा सड़क हाथसा हो गया एक यात्रियों से भरी बस अनियंत्रित होकर पलट गई है बस में लगबग वर पच खबर यूपी के बरेली से है जहां बहेडी में स्वामी देव हंस का कथित आओडियो वाइरल हो रहा है वाइरल आओडियो में दूसरे समुदाय के प्रती आपती जनक शब्दों का प्रियोग किया गया पीडित प्रधान ने सीयो बेहडी को शिकायती पत्र दे कर आरोपी स्वामी के खलाफ करवाई की मांग की है सीयो को दी गई शिकायत में बताया गया है कि गाउं में स्वामी आए दिन उसके खलाफ लोगों को भड़काते रहते हैं स्वामी ने प्रधान को प्रधानी सीज कराने की धमकी दी है आपको ये भी बता दे कि गाउं में प्राचीन मंदिर में पूजा के लिए लाउट स्पीकर बजाने की SDM बेहडी से अनुमती मांगी गई थी खबर यूबी के फरूखाबाद से है जहां ट्रेक्टर विवाद में दबंगों ने महिलाओं के साथ जंक मारपीट की दबंग की मारपीट से तीम महिलाएं गंभी रूप से घैल हो गई है महिला ने दबंगों पर दुकान में खुसकर मारपीट कर चार लाख के साथ ही समान लूटने का आरोप लगाया है इसके साथ ही दवंगों पर ट्रेक्टर ले जाकर एजेंसी पर बेचने का महिला ने आरोप लगाया है आपको बता दे कि घायर आवस्था में तीनों महिलाओं को सेजसी में भरती कराया गया वहिक पीडित ने दवंगों के खलाफ थाने में शिकायत विदच कराई है जन दिन जमाँ करिया है हमारे साओर ने काग़ज जन दिन जमाँ करे या लोगाय थे काख और तेय्जू मेरे साथ बहुत बहुत बाहरी मेरी दुकान में ध्रत कहीती तारीungkin जब मने आताया उनने मेरे अमिरी मेरे मामप्रमन मिया लाथी का रैथी ु? क्या नाम है तुम्हारा कारेती हो अन लो मन ने तो कुछ अच्छी बुरी सामां की राकी उनने कुछ उना है दुकान में का लूटा है दुकान में तो बताए रहे पईसा लगे माल लगे और उनने पिर माला बेतादाद और जो सामान उने भरी पाई पापे कोई भरे ले जायरा कोई कुछ उबरे ले जायरा जी पहुंच और शहीं अपना अपनी हगदर राका कुछ अच्छी हमने आपस का मावला टेक्टर रेक्टर निजाम उद्दीन डाक्टर चिन लई गया और जो इन लोगों ने ब्रोद किया तो मेरी बहुं जो तिन चार महीने से गर्ब थे उसको मारा पीटा और इतना मारा पीटा जो हास्पीटल में बढ़ती है ए फायार करने के लिए पुलिस क है मारा साथ क्या नाम है उनका है आपके भाव का आपकी को जनवाई नहीं है खावर यूपी के हाथरत से हैं जो मोकि मंत्री के जोला चाप डॉक्टरों पर कारवाई करने के आदेशों की हात्रस जनपत के अधिकारियों द्वारा अंदेखी की जा रही है स्वास्त विवस लेकल स्टोर के सामने मरीजों को पेड़ पर लटका कर डिप चरह ही जा रही थी स्वास्त विवाग की दरिया दिली से हर बार ऐसा क्रिप्त करने वाले जोला चाप बच जाते हैं मोकि मंत्री ने भी इस तारीके से उपचार करने वालों पर सख्त कारवाई के आदेश्तिय हैं पर जिले के स्वास्त विवाग और प्रशासनिक अधिकारियों की चुप्पी बजाती है कि हात्रस के अधिकारी ऐसे लोगों पर करवाई करने के मूड में नहीं है आपको बटा दे कि जोला चाप डाक्टरों के उपचार से हात्रस जन्पद में दर्जनों महिला पुर चोरों से मुठबेड हो गई है जिसमें कॉम्बिंग के दरान चार अन्य पशुच और गिरफतार किये गए हैं पुलिस अधिक्षक हात्रा से निपूर अगरवाल के इंद देशन में करवाई की गई है थाना सासनी पुलिस और एसोजों की संयोगती टीम ने ये करवाई कि तरफ से दूब और इस ननित बाईक नुस के दरान फ्रस तरफ फारकशात फायर कर जाने दो बडवालासों को गोली लगी है इनके पास से अवैद असले बरामत किये गया है, इनके अपने नाम पुष्टाज पर मुकीम उर्फ चुहा और फर्मान उर्फ अर्मान बताया है, जो कि इन्ली थनाःद्रस जंख्ञां के रहने वाले हैं, इनके और साथी सीकुर गाउं की तुलिया पर रेकी करके इनका प् अस्कोटाल रवाना किया गया और बढ़ कि कानपूर से हैं जहां गोविन नगर विदान सभा के विदायक सूरेंद्र मैथानी ने सवाल उठाया है कि पंकी मंदर के दोनों तरफ दो आरोबी लगबग साथ करोड की लागत से पंकी पावर प्रोजेक्ट से बनवाए गये थे जिसको सेतु निगम द्वारा तयार करवाया गया है मात्र धाई से तीन महिना पुरू ही नौ निर्मान हुए दोनों पुलों में जगद जगद दरारे आ गई हैं इसके शिकायत पिछली जिला अधिकारी के नित्रुत्यों में की गई है कानपूर नगर की समीक्षा बैठक में सभी जन प्रतिनिधियों के सामने विदायक ने शिकायत की थी और कहा था कि इन दोनों पुलों में भारी भ्रष्ट अचार हुआ है जो अभी से रिपेरिंग की मांग कर रहे हैं इसमें सेतु निगम के अधिकारियों और साथी कार दाई संस्ता से संबंदित लोग और आ रही है इसकी जांच होनी चाहिए और साथी दोशी को डंडित किया जाना चाहिए ख़वरियोपी के मुडादाबाद से है जहां वेराइज घटना के अरोपियों के घरो पर चस्पा किये गए नोटिस पर डॉक्टर स्टी हसन बोले की मेरे संग्यान में आया है कि वहाँ पर रास्ता चोड़ा करने की बात करी गई है इसके लिए एक महिना पहले ही वहाँ पर मारकिंग की गई थी जो जग़ लिजाएगी उसका मुआओजा भी दे रहे होंगे अगर यह काम विकास के लिए किया जा रहा है तो हमें क्या इतराज होगा और किसी बदले की भावने से किया जा रहा है तो ये गलत है इस मामले में अगर सुप्रीम कोट को भी डिग्रेट कर दिया जाए अन्देखी कर दिया जाए तो सिर्फ बदले के लिए ये किया जा रहा है तब सब 22 में बूलोजर के लिए 23 लोगों को नोटिस जारी कर दिया गया है वहां चस्पा कर दिया गया है क्या कहीं देखी मेरे संग्यान में आया है कि वह रास्ता चोड़ा करने की बात हुरेगी और ये पहले ही उन्होंने एक महीने पहले लाल निशान लगाए थे और दो दू तीन तीन फिट या चार फिट गो जगा ले रहे हैं और जाहिर उसका कंपनसेशन भी दे רहा हुए तो अगर वो दिकास के लिए ये काम किया जा रहा है डवलिम्यूम्रमाइट की निकिया जा जा रहा है तो अरह किसी बदली की भावना से किया जा थे सब्सक्राइब कर दिया जाया उसकी अंदेखी कर दिया जाया सिर्फ बतले के लिए तो मैं समझता हूं कि समयधान की और सुप्रिम कोर्ट की अविल्ना हूँ सब्सक्राइब कर दिया जाया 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 है कि दोनों भाईयों में सुबह से ही मारपिट हुई वही हत्या रूपी भाई को पुलस ने गरफतार कर लिया है आज सान नाइममंडी चेतर के विलासपुर गाउं में दो भाईयों के बीच जमीनी संबंदी विवाद में मारपिट हुई इसमें एक भाई दुआरा दूसरे भाई पर धारदार अत्यार से हमला किया गया फेटराहाना कुछा हमली में घाय लोने के अपरांत उन्हें जलासपदाल में उपचार येत्तू भरती कराया गया दूराने उपचार विक्ती की मृत्ती हो गया तुरंत हमारे दोरा उस वक्ति को हिरासत में ले लिया गया है हमला वर और इसमें हत्ता का मुकद्मा पंचुक्रत करा कि उन्हें जील बिजा जा रहा है खबर उपी के पीली भीट से है जहां चीनी मिल पूरन में जल निगम विवाग द्वारा पानी टंकी का नौर निर्मान करा जा रहा था जिसमें पानी टंकी निर्मान में ठेकेदार ने बड़ा खेल कर दिया है आपको बता दे कि ठेकेदार ने पीला और दोम इट से पानी की ठंकी का निर्मान करा दिया और इसके साथ ही जल निगम विवाग के अभियनताओं की मिली भगत से घटिया निर्मान कराए गया विवाग की ओर से लापरवाही बरतने पर ठेकेदार बड़ा खेल कर रहा है पूरे मामले का विडियो सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है पर दिपारा है और लगातार थेकदार थेख़़वाई करने से निर्मान करें चारा थेकदार और अधिकारी मिली भगत से यहां पर तंकी का निर्मान कर दाए और जल लिगम से बनाई जा रहे हैं तंकी में जमकर ध्रच्टाचार हुआ है कहने कही अप्तरों की महरवानी पर ये खेला खेल जा रहा है और योगी सरकार बने ही इन माफियाओं के खिलाब वियान चला रहे हैं लेकिन पीली भीट जिले में अफ्रों की महरवागी से ही रस्टाचार चरंप है और भारत धिजामनी पीली पीली पूरन पूर चीनी मेल में ख़वर यूपी के पीली भीट के हरिद्वार जहानाबाद नेश्चनल हाइवे पर एक तेज रफ्तार टैंकर ने डनलप को जोरदार टक्कर मार दी जिसके चलते डनलप चालक की मौके पर ही मौत हो गई है जबकि गंगाराम का भतीजा गंभीर रूप से घायल हो गया है डॉक्टर ने चालक गंगाराम को मृत खोशिप कर दिया वहें उसके भतीजे अरुन की कंभीर हालत को देखते हुए जला अस्पिताल के लिए रफर कर दिया गया है इसमें गंगाराम जी थे 26 साल के रहने वाड़े बिलंग लेकर आई थी उन्हें नत वर्श था दो कि सास्वांस कुछ चल नहीं देती वैटल जैक की कुछ नहीं था बलत हो चुगे तो अगे की तमाम जानकारियों के लिए बने दिये हमारे साथ